दोस्तो धर्थी पर आए दिन गड़ों का निर्मान होता रहता है लेकिन एक ऐसे गड़ों के बारे में सोची है जो आपको प्रित्वी के आर पार पहुँचा दे बच्पन में यह अफवा आपने अक्सर सुनी होगी कि अगर हम बारत से जमिन की खुदाई करे तो कुछ दिन बाद हम अमेरिका पहुँच जाएंगे क्यार बच्पन की यह बाते हैं अब आपको बेशक बेतुकी लगती होगी अगर सच में ऐसा होता तो लोग यातायात के इसी साधन का इस्तेमार करते और अमेरिका पहुचने के लिए जगह जगह सुरंग खोदते चले जाते लेकिन यह इतना भी आसान नहीं है काम दरती को गहराई तक खोदने की अपनी भी एक लिमिट है जिसके आगे खोदना या जाने की कोशिश करना अपनी मोत को बुलावा देने जैसा है विश्वास नहीं होता है तो आज की वीडियो देखने के बाद आपको ज़रूर हो जाएगा अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो सोचते हैं कि पृत्वी को अपनी मर्जी के मताबिक कितनी भी गहराई तक खोद सकते हैं और उसके आरपार जा सकते हैं तो आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे ही सवालों का जवाब लेकर आए हैं क्या सच में पृत्वी के आरपार कोई गड़ा खोदा जा सकता है और आखिर आज तक साइंटिस्टों ने पृत्वी की कितनी गहराई तक खोदाई की है और पृत्वी की गहराई में वैग्यानिकों को क्या नजर आया तो चलिए आज इनी सवालों को लेकर चल पड़ते हैं अलग दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त सुरेश संचोरी आप देख रहे हैं रहस देलविजन यूट्यूब चेनल जर आपने दिमाग पर जोर डालिये और सोचिए कि आपको अपनी रोजमरा की जिंदिगी में आज तक आपने कितना गहरा गड़ा देखा है आपका जवाब जरूर 10 मीटर, 50 मीटर या 100 मीटर इससे गहरा गड़ा आपने नहीं देखा होगा लेकिन क्या कभी आपके दिमाग में सवाल आया है कि आखिर इंसान ने कितना गहरा गड़ा खोदा है और इसे खोदने के पीछे क्या कारण रहा होगा ये दिखता कैसा होगा और इसे कैसे बनाय गया होगा दुनिया के सबसे गहरे गड़े का निर्मान सोवीत यानिकी रसिया ने किया था हम बात कर रहे हैं कोला सूपर डीप बोरे होल की इस गड़े को वैग्यानिकों ने 1970 में एक प्रियू के तहट खोदा था दरसल वे जानना चाहते थी कि जमीन की बाहरी सथय के नीचे क्या रहस से छिपा है और गड़े के माध्यम से धरती की कितनी गहराई तक खोदा जा सकता है इसके लावा इस गड़े को दुनिया के सबसे विकासी तेसों में लगी एक्सपलोरेशन की होड के जीतने के लिए भी बना गया था दरसल अमेरिकी वैग्यानिकों के प्रोजेक्ट माहल को चुनती देने के लिए रूस ने इस प्रोजेक्ट को शुरू किया कोला सूपर डीप बोरे होल को खोदने में रसिया को 20 साल का समय लगा इस कुदाई के लिए रसिया ने युराल मास नाम की ड्रिलिंग मशीन को इजाद किया था जो किशी भी परस्तिती में ड्रिल करने में शक्सम थी मल्टी लेयर ड्रिलिंग सिस्टम वाली इस मशीन की टारगेट डेप्थ 15,000 मीटर थी लेकिन वैग्यानिक नहीं जानते थे कि प्रित्वी की कौर उनकी कल्पना से भी कही ज़्यादा गहरी है और इसके तल तक पहुंचना एक टेड़ी खीर है कोला सूपर डीप बोरे होल को खोदने के लिए वैग्यानिकों ने जोर शोर से अपना काम जारी रखा लगातार 20 साल की खोदाई के बाद साइंटिस्ट 12.24 कीमी गहरा और 9 इंच डायमेटर वाला गड़ा खोदने में सफल रहे 1994 में जाकर साइंटिस्टों को इसकी खोदाई रोकनी पड़ी क्योंकि इसके आगे बोरे होल को खोदना मुम्किन नहीं था ये गहराई इतनी थी कि इसमें 240 फीट के 166 कुतुब मिनार आराम से समा सकते थे इसके अलबा केवल 12 किलोमेटर गहरा गड़ा खोदने में वैग्यानिकों को 20 साल का समय लगा जबकि प्रिथवी की सथय से केंदर की दूरी 6321 किलोमेटर है यासे मैं आप पूरी उम्र भी खोदाई क्यों ना कर लें तब भी आप प्रिथवी की केंदर तक नहीं पहुच पाएंगे खेर ये तो रात तत्यात्मक कारण लेकिन इसके आलबा भी कही कारण थे जिसके चलते बोरे होल की खोदाई का काम रोकना पड़ा दरसल वैग्यानिकों को इतनी गेराई पर खोदते स्वे कही नई जानकार्या हासिल हुई जिसमें सबसे एहम बात थी कि प्रिथवी की सथय से नीचे की और जाते वे धीरे धीरे तापमान तिल से बढ़ रहा है इसके अलबा साथ कीमी पर वैग्यानिकों को कई नई नई माइक्रो निजम और गेस से हाथ लगी जो काफी काम की थी लेकिन खुदाई को बंद करने का मुख्य कारण बढ़ता तापमान था 12 किलोमेटर पर डिगिंग मशीन पिखलने लगी और वहाँ का तापमान 180 डिग्री सेल्शेस से भी ज़दा हो गया था ऐसे में प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया नहीं जा सकता था वैग्यानिकों का मानना था कि ये गहरा होल धर्थी के कोर की गहराई का 0-2% भी नहीं था लेकिन फिर भी वैग्यानिक आगे बढ़ने में पूरी तरह ऐसा मर्थ थे इसलिए इस प्रोजेक्ट पर रोक लगानी पड़ी इस प्रोजेक्ट को जारी रखने के लिए हमारे पास परियापत मशीने नहीं थी इसके बाद होल को हमेशा के लिए शील कर दिया गया और फिर कभी भी इस पर काम नहीं हुआ कुछ लोकल लोगा का ये तक मानना है कि ये होल इतना गहरा था कि इसके अंदर से आत्माओं की चीख सुनाई देती थी और ये होल नरक का द्वार हो सकता है इसलिए ये कभी नहीं खुलना चाहिए आलंकि वैग्यानिक इन बातों पर विश्वास नहीं करते हैं और उनका इसको बंद करने के पीछे मुख्य कारण आउटडेटेड मशीन थी इसके लावा सोवियत यूनिन के तूटने के बाद इस तरह के प्रोजेक्ट के लिए आने वाला पैसा भी बंद हो चुका था ऐसे मैं इसे हमेशा के लिए बंद करना ही आखरी विखल्प था दर्ती की गैराई तक जाने के लिए वैग्यानिकों का पहला और आखरी प्रयास था यह इस गड़े के माध्यम से भले ही कम कही जानकारिया हाथ लगी लेकिन ये बात साफ हो गई कि प्रित्वी के आरपार जाना नामुंकिन है क्योंकि हम इसके तल पर पहुँचने में भी सफल नहीं है हलांकि सोवियत संग का कोला सूपर डीप बोरे होल अकेला नहीं है जिसने प्रित्वी के केंदर तक जाने का प्रयास किया है कोल्ड वार के दोरान सभी माध्य शक्ती देश प्रित्वी की सथे से कोर तक गहरी ड्रील करने के लिए राजी थे लेकिन ये एक महंगा और खर्चिला प्रोजेक्ट था जोसे बाकी देशों ने कुछ समय बाद बंद कर दिया त्याग दिया और रसिया ने इसे 20 साल तक जारी रखा ताकि विग्यान के छेतर में बाजी मार पाए रसिया पर ऐसा कुछ हुआ नहीं इससे ये बात साप होती है कि पृत्वी के केंदर में पहुँचने के सभी विग्यानिक प्रयास कही मायनों में विफल है यासे में सवाल आता है कि अगर हम पृत्वी के केंदर तक पहुँचने का प्रयास करें तो वहां हमें क्या देखने को मिल सकता है बले ही आज ये मुम्किन नहीं है पर क्या जरूरी मशिनों के शाथ ये मुम्किन हो सकता है और अगर ऐसा हो सकता है तो क्या हम पृत्वी के आरपार भी निकल जपाएंगे क्या हम पृत्वी के आरपार जा सकते हैं एज़मे प्रिजवी के केंदर में जाने के लिए कुछ तैयारियां हमें करनी जरूरी है सबसे पहले वहाँ जाने के लिए हमें एक सुरकसात्मक हीट सूट की जरूरत होगी जो हमें मौल्टन कोर के गर्मी से जलने से में बचा सके क्योंकि बारा के में पर इन तापमान इनसान की सेहन की शमता से कही ज़्यादा हो जाता है इसलिए हमें एक पुखता सूट की जरूरत होगी जो मशीन और इनसान दोनों को गर्मी में सही सलामत रखने का काम कर सके उसकी हीट रेसिस्टेंस कैपिबिल्टी 7000 डिग्री सेल्सियस तापमान से ज़्यादा होनी चाहिए क्योंकि प्रिश्वी के कौर का तापमान 6650 डिग्री सेल्सियस है यह तापमान सूरज की सथा से भी 2000 डिग्री ज़्यादा है अगर मान भीले कि केंदर में पहुंचने पर हम होट मेगमा से बचने में सफल रहे तो भी उस चेतर में मौझूद गर्म हवा हमारी जान लेने के लिए काफी होगी बता दे कि जिस तरह पानी के भीतर जाने पर दबाव बढ़ता है उसी तरह प्रत्वी के कौर में जाने पर आप जादा दबाव महसूस करेंगे आप जितना अंदर जाएंगे ये दबाव उतना जादा बढ़ता जाएगा क्योंकि आपके उपर हवा काफी जादा होगी प्रित्वी पर अगर हम 50 कीमी से भी ज्यादा नीचे पहुंचने पर काम्याब रहते हैं तो हमें बिलकुल ऐसा लगेगा जैसे हम समुदर के सबसे भीतरी बाग में हैं इतने अंदर हमारे शरीर का शायद ही कोई हिस्सा बच पाए क्योंकि दबाव के चलते इंसानी शरीर फट जाएगा किसी तकनीक के चलते अगर हम इस इस्तिती से बचने में भी काम्याब रहते हैं तो भी हमारा जिंदा बचना मुम्किन नहीं है दरसल प्रित्वी एक गंटे में 1600 कीमी से यात्रा करती है और केंदर में जाते हुए एक इंसान की स्पीड 28,000 किलमेटर पर घंटे होगी यानि हमें प्रित्वी के कॉर में पहुंचने में आदा घंटे से भी कम समय लगेगा इन सभी बातों को साइड रखकर फिर भी अगर हम प्रित्वी के कॉर की ओर गए तो हमारा मोमेंटम बेशर कि हमें प्रित्वी की दूसरी ओर यानि की आर पार ले जा सकता है जिसमें 42 मिनिट का समय लगेगा लेकिन जैसे जैसे हम दूसरी ओर पहुंचेंगे वैसे ही प्रित्वी की एक्स्ट्रीम ग्रेविटी हमें वापस कोर की तरफ खीचेगी जैसे हम वापस वहीं पहुंचाएंगे जहां से यात्रा हमने शुरू की थी बस फरक इतना होगा कि इस पूरी प्रिक्रिया में हम बच्च नहीं पाएंगे प्रित्वी के केंदर में पहुंचना या फिर इससे आर पार जाना एक ख्याली पुलाव है जैसे दरातल पर उतारना मुम्किन नहीं है यही वज़े है कि रूस की 20 साल की मैनत पर पानी फिर गया और इस प्रोजेक्ट को हमेशा के लिए बंद करना पड़ा जब हम प्रित्वी के केंदर में जाने में ही सफल है तो प्रित्वी के आर पार जाने का ख्याल तो आप दिमाग से ही निकाल दीजिए ऐसी कहानिया केवल फिल्मों में अच्छी लगती है लेकिन यह कहानिया सच्छा ही से कोसो दूर है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर सकते हैं और आपकी इस पर क्या राय है अपनी राय हमें कॉमेंट बोक्स में जरूर बताए वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद